नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी मटन कलेजी और मटन गुर्दा, यानी कि लीवर एंड किडनी। और ये बहुत अच्छा बनता है, मसाले बहुत कम जाते हैं क्योंकि मटन में अपना एक फ्लेवर होता है। और ये वाली रेसिपी जो है ना स्पेशली जो भी बच्चे हैं, मतलब जो नॉनवेज खाते हैं, उन्हें बहुत पसंद आता है और बहुत फ्रिक्वेंटली बन जाता है और बहुत टेस्टी बनता है। तो आज हम यही रेसिपी बनाएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा प्लीज़, और लाइक करना भूलिएगा नहीं, प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट करिए। और ये देखिए, तो चलिए सबसे पहले ना हम बनाना शुरू करते हैं, बट पहले हम देखेंगे इसको क्लीन कैसे करना है। तो ये है मटन लीवर, आप देख सकते हैं। तो ये क्लीन है, इसमें कुछ भी नहीं है, तो इसको हटा लेंगे हम। और इसको ना यहाँ तो कपूरे बोलते हैं एनसीआर में, बट समवेयर इसको चुस्ता बोलते हैं, तो वो भी क्लीन है। कुछ किडनीज़ भी क्लीन है, तो वो मैंने हटा लिया। बट ना मैक्सिमम किडनी पे इस तरीके की एक लेयर होती है, और बाकी पे भी था बट निकाल के दिया होगा उन लोगों ने, तो इसको निकाल लेना है अच्छे से। देखिए बहुत बार मैंने देखा है ना कि नॉलेज नहीं होने की वजह से ना बहुत सारे लोग ऐसे ही बना देते हैं। तो क्या होता है ना, ये खाते टाइम फिर मुंह में आता है और ये बिल्कुल गलता नहीं है, चाहे आप कितना भी पका लो, इसकी जो ये स्किन है ना ऊपर की, वो ऐसे ही रह जाती है। तो इसको निकाल देना है अच्छे से। ये देखिए बहुत ईजीली निकल जाता है, बहुत मेहनत नहीं करना पड़ता है, बट इसको निकालना सही रहता है। तो इसी तरीके से ना हम सबको क्लीन कर लेंगे। अब यहाँ से नहीं निकल रहा है तो बाद में मैंने चाकू की मदद से निकाली थी, तो ईज़िली निकल जाएगा। तो इसी तरीके से सबको क्लीन करके रख लेना है। तो देखिए मैंने सारा क्लीन करके दो तीन बार वॉश करके अच्छे से रख दिया है। एक्चुअली बड़े शहरों में ना ये ईज़िली मिल जाता है, बट अगर आपको छोटे शहर में आप रहते हो तो आपको चाहिए तो आप मटन की शॉप वाले से पहले बोल सकते हैं कि मुझे ये आज चाहिए, तो वो लोग रखते हैं। तो देखिए बनाना शुरू करेंगे, बट सबसे पहले मैंने ले लिया है अनियन, और बहुत ज़्यादा नहीं लिया है मैंने, आप देख सकते हैं छोटे बड़े मिला के छः सात अनियन है। इसको इस तरीके से काटना है, बिल्कुल पतले स्लाइसेस में, और लंबाई में ही काट रही हूँ क्योंकि मटन ऑलरेडी पकने में बहुत टाइम लेता है, तो प्याज भी अच्छे से गल जाएगा। अब हम शुरू करेंगे बनाना। तो पहले मैंने पैन चढ़ा दिया है, गरम कर लिया है, डाल रही हूँ सरसों का तेल। और सरसों का तेल ना थोड़ा सा ज़्यादा डाला है क्योंकि ऑफ कोर्स मटन है तो थोड़ा ज़्यादा जाएगा। तेल गरम हो गया है तो मैंने डाला है दो तेज़ पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक मोटी इलायची, तीन हरी इलायची, तीन लौंग और छोटा सा चक्री फूल का टुकड़ा। तो ये खड़े मसाले डाले हैं मैंने। उसके बाद मैंने डाला है आधी चम्मच जीरा साबुत, और इसको डाल के थोड़ा सा चटक जाएगा। फिर हम तुरंत डाल देंगे इसमें प्याज।
और ये रेसिपी ना बहुत जल्दी बनती है, कोई बहुत ज़्यादा नियम फॉलो नहीं करना है, बट बहुत अच्छी बनती है। तो पूरा रेसिपी देखिएगा एक बार ज़रूर, क्योंकि लास्ट में भी कुछ चीज़ें जाएंगी। तो ये मैंने डाला है दो साबुत लहसुन, और ये जितने भी लोग पूर्वांचल के हैं, सारे ही यूपी बिहार के लोग जो हैं वो इसको डालते ही हैं, क्योंकि ये लहसुन चूस के खाने में बहुत मज़ा आता है। तो ये मैंने डाल दिया है, इसको ढक देंगे और ढक के भूनेंगे हम। देखिए थोड़ी देर बाद मैंने खोला है तो प्याज जो है वो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट भुन चुका है। थोड़ा सा और भुनेंगे हम इसको, मतलब एकदम ब्राउन नहीं करूँगी मैं, आ, आ, लेकिन थोड़ा सा और भुनेंगे। तो अभी मैं डाल रही हूँ इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, ये मैंने डेढ़ चम्मच लिया है, आप थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और जल्दबाजी में थी इसलिए मैंने पेस्ट यूज़ किया है, अदरवाइज़ तो मटन में आप सारी चीज़ें हाथ से मसाले बना के डालो तो अच्छा रहता है। तो थोड़ी देर और ढक के मैंने भुना है, देख लेते हैं। अच्छा, अदरक लहसुन का पेस्ट डालने से ना जो प्याज है ना वो बड़ा जल्दी गल जाता है, तो ये एक अच्छी बात रहती है। तो इसलिए थोड़ा सा अगर यूज़ कर दो तो बेटर रहता है। थोड़ी देर और भुनेंगे इसको, और अब देखिए अब जो ये प्याज है ये हो चुका है और बढ़िया गुलाबी कलर आ गया है। इतना ही चाहिए हमें, इससे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। अब जो भी है ना वो मटन के साथ भुनेगा, मसाले मैं लास्ट में डालती हूँ। तो ये देखिए, तो सबसे पहले ना हम इसमें KIDNEY डाल देंगे और लीवर को रहने देंगे, क्योंकि KIDNEY और लीवर में ना पकने में बहुत अंतर होता है। जैसे ये थोड़ा टाइम लेता है पकने में और जो लीवर है वो थोड़ा जल्दी पक जाता है। तो अगर आप उसको इसके साथ डाल दोगे ना, और जब तक ये पकेगा तब तक वो ना हार्ड हो जाता है, क्योंकि कलेजी को ना अगर आप ज़्यादा पकाएं तो पहले वो सॉफ्ट होगा फिर और हार्ड हो जाएगा, टेस्ट नहीं आएगा अच्छा। तो उसको हम डालेंगे चार पाँच मिनट बाद। तो सबको मैंने चला दिया है। अब ढक के हम मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे, अवेयर रहना है, कहीं जाना नहीं है। तो ये देखिए मैंने थोड़ी देर बाद खोला है और आप देख सकते हैं कि बढ़िया भुन रहा है ये। तो पहले तो ना मटन को अच्छे से प्याज में भूनना है, खूब अच्छे से, ताकि मटन प्याज भी गल जाए और मटन भी भुन जाए साथ में। फिर से मैंने ढक दिया है और ये देखिए ये ऑलमोस्ट भुनते हुए पाँच छः मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं वाटर रिलीज़ हुआ है बहुत सारा। अभी मैंने नमक यूज़ नहीं किया है। तो अब इसको चला के इसमें हम डाल देंगे जो लीवर है उसको, क्योंकि ना वो थोड़ा सा जल्दी पक जाता है, इसलिए मैंने बाद में यूज़ किया। वैसे साथ में भी डाल देते तो दिक्कत नहीं थी, बट बनाने का तरीका यही है। तो अब इन सबको चला के हम थोड़ी देर और भुनेंगे, क्योंकि लीवर को भी भूनना ज़रूरी है और अनियन थोड़ा सा और कढ़ेगा ना तो बहुत अच्छा कलर और बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो ये देखिए थोड़ी देर बाद मैंने खोला है और आप देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हुआ है। अभी मतलब भुन गया है, अब बनना तो नहीं है। तो अब मैं डाल रही हूँ मसाले। सबसे पहले आधी चम्मच हल्दी, उसके बाद डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधी चम्मच, एक चम्मच धनिया पाउडर, और ये मैंने लिया है एक चम्मच के करीब मटन मसाला। आप मटन चिकन कोई भी मसाला डाल सकते हैं। और ये है आधी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद हम डाल देंगे नमक। नमक स्वाद के हिसाब से डालना है।
उसके बाद से इसको अच्छे से चला लेंगे। अच्छा, बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं अच्छा लगता है इसमें, तो नमक आप हिसाब से डालिए, कम हो तो बाद में फिर डाल लीजिए। तो देखिए इसको अच्छे से चला देंगे और इसको अब हम ढक के मीडियम टू लो फ्लेम पे थोड़ी देर तक भुनेंगे। और ये देखिए थोड़ी देर में ही क्या कलर आया है ऑयल का और अनियन का, आप देख सकते हैं। और खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है, मस्त, बहुत मस्त बन के रेडी होता है वैसे तो ये। तो इसको थोड़ी देर और हम भूनेंगे। और ये देखिए ये अब पूरी तरीके से भुन चुका है। आप ऑयल का कलर देख के बता सकते हैं। और प्याज भी ना अब ज़रा सा भी पानी इसमें नहीं है और प्याज भी ऑलमोस्ट गल गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। मैं गर्म पानी यूज़ कर रही हूँ। मटन में गर्म पानी ही डालो तो बेहतर रहता है। तो मैंने गर्म पानी डाल दिया है, अच्छे से चला लेंगे। और पानी इस हिसाब से डालना है कि अभी ये पकेगा दस बारह पंद्रह मिनट, तो उस हिसाब से डालना है। तो मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा और डाल दिया है। अब इसको ढक के मीडियम फ्लेम पे पाँच छः मिनट पकने देंगे इसको आराम से। और देखिए मैंने पाँच छः मिनट बाद खोला है, तो आप देख सकते हैं ऑयल कितना अच्छा से ऊपर आ गया है और ये बढ़िया से गल रहा है, खुशबू अच्छी आ रही है। तो इसको पाँच सात मिनट और पकाना है, तो इसलिए अब मैं डाल रही हूँ उसमें लास्ट में कसूरी मेथी एक चम्मच और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ गरम मसाला। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, घर का बना हुआ गरम मसाला है। बस ये फाइनल मसाला है, अब कुछ डालना नहीं है अब, बट बस ये देखना है कि कितना हमें ग्रेवी चाहिए और पका है कि नहीं। तो इसको चला के फिर से ढक देना है। और ये देखिए मैंने इसको पाँच सात मिनट और पकने दिया है मीडियम टू लो फ्लेम पे। और अब ये फाइनली पक गया है, कलर से भी पता लग रहा है। और ग्रेवी देखो, ग्रेवी की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट हो गई है। गैस बंद करने के बाद थोड़ी सी और गाढ़ी होगी ये, थोड़ी और थिक होगी। अब चेक कर लेंगे कि गला है कि नहीं। वैसे मुझे पता है गल चुका है, बट फिर भी तो ये देखो इजीली कट रहा है ना लीवर एकदम आराम से, तो मतलब ये पक चुका है। लेकिन हम किडनी भी एक बार चेक कर लेते हैं क्योंकि उसमें थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा लगता है, तो इसीलिए मैंने उसको पहले डाला था। और ये देखिए ये भी बढ़िया से गल गया है। तो अब एकदम ये हो चुका है, मतलब ग्रेवी भी अच्छे से हो गई है और सारी चीज़ें बढ़िया से पक गई हैं। कलर बहुत प्यारा आया है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। तो अब हम ना गैस कर देंगे बंद। आप देख सकते हैं गैस मैंने बंद कर दिया और फिर मैं आपको थोड़ी देर में सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखो बढ़िया कलर आया है। तो ये है किडनी की रेसिपी और लीवर की। और ये मटन का ये जो भी है ना, ये बहुत अच्छा बनता है और बहुत सारे लोगों को मटन पसंद नहीं आता, बट ये पसंद आता है। तो ये है आज की हमारी रेसिपी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।